नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो हमने सीरीज़ स्टार्ट करी थी, जिसके अंदर हमने ऑलरेडी दो वीडियोस शेयर किए हुए हैं, तीन वीडियोस शेयर किए हैं। हालांकि एक इंट्रोडक्शन वीडियो था जिसमें उसका कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं है, बट बाकी दो वीडियोस इंपॉर्टेंट थे। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं Intraday Trading सेटअप्स के, तो वो ज़रूर जाके देख लीजिए आप यहाँ पे।
नमस्कार दोस्तों, wealth sky.
और ये हैं वो वीडियोस जहाँ पे कि एक ये वीडियो है, एक ये वीडियो है, एक ये वीडियो है। Video one, video one, video two important है क्योंकि इसके अंदर हमने वन मिनट का हाई और लो मार्क करना सीखा था। वीडियो टू में हमने फाइव मिनट का हाई और लो मार्क करना सीखा था। और आज हम ट्रेडिंग सेटअप्स के बारे में बात करने वाले हैं और सबसे पहले हम डिसाइड करेंगे सेलिंग सेटअप के लिए कि सेलिंग सेटअप कौन से होते हैं, कौन से वो दो सेलिंग सेटअप हैं जिन पे आपको फोकस करना चाहिए और कैसे आप उनको मार्केट में यूटिलाइज़ कर सकते हो। ठीक है, तो वीडियो को यहाँ पे हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो ये वीडियो नंबर थ्री है और इसके अंदर हम सेलिंग सेटअप के बारे में बात करेंगे कि जब भी सेलिंग के बारे में बात होती है तो आपको क्या चीज़ देखनी चाहिए, इस चीज़ के बारे में हम यहाँ पे समझ रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले हम चार्ट पे चलते हैं। तो देखो, सबसे पहला जो प्रोसेस है हमारा, वो प्रोसेस सिंपल सा प्रोसेस है, उसको आपको हमेशा फॉलो करना है। देखिए, अगर आप, मैं ये नहीं बोल रहा कि मैं हंड्रेड परसेंट सही हूँ, आप मेरे को ही फॉलो करो, आप जिसको भी फॉलो करो, बट आप उसके एटलीस्ट जो स्टेप्स हैं उनको हमेशा ध्यान में रख के चीज़ों को आप हमेशा मार्केट को वॉच करो। ठीक है, जैसे कि मेरे स्टेप हैं, जो भी लोग मेरे को फॉलो करते हैं या जिन लोगों ने भी मुझसे सीखा है, आज के टाइम तो वो फ़ोन तक भी नहीं करते, इतने सारे लोग जो सीख चुके हैं, हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि सिंपल से स्टेप्स हैं, उन स्टेप्स को आपको हमेशा फॉलो करना है। हमेशा मतलब आप कुछ भी सेटअप लगाओ मार्केट में, अगर आप ये स्टेप्स फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपकी जो ट्रेडिंग है वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव होगी। आप हमेशा आपकी एंट्री कभी भी गलत जगह नहीं होगी, आप सही जगह एंट्री लोगे और उसका बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि आप हमेशा ज़्यादातर टाइम प्रॉफिटेबल रहोगे। ठीक है, तो सबसे पहला जो स्टेप था वो हमारा क्या था, वन मिनट का हाई और लो मार्क करना। यानी हमें वन मिनट का हाई और लो पता होना चाहिए कि वन मिनट का हाई और लो कैसे मार्क होता है। तो वन मिनट का हाई और लो मार्क करने का सिंपल सा तरीका है कि हम कॉम्बिनेशन ढूंढते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम बात करें तो एक ग्रीन बनी, दूसरी ग्रीन, तीसरी red, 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 तो हमें कॉम्बिनेशन मिल गया। ये हमारा लो हो गया, ये हमारा हाई हो गया। सिंपल सी चीज़ है। ये हमारा क्या है, वन मिनट का हाई और लो है। वन मिनट के हाई और लो के बीच में मार्केट कभी जब भी ट्रेड कर रहा है तब तक आपको कुछ नहीं करना चाहिए। इसके बीच में अगर आप कुछ भी करोगे तो यहाँ पे आप ट्रैप होने के आपके चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे और आपके लॉस करने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे। यानी जो लोग इंस्टेंटली खुलते ही ट्रेड डालते हैं ज़्यादातर टाइम वो लॉस में इसीलिए रहते हैं क्योंकि उनको ये डायरेक्शन पता नहीं होती कि मार्केट किस साइड मूवमेंट कर रहा है। वो अलग बात है कि आपने ट्रेड डाली, मार्केट ने दो तीन कैंडल ऊपर बना दी और आपने वो प्रॉफिट बुक करके बाहर निकला है। अगर आपने उसको पाँच दस मिनट होल्ड किया पोजीशन को तो वो गारंटेड आपकी पोजीशन लॉस में आ जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहला प्रोसेस यही आता है। दूसरा प्रोसेस क्या आता है? दूसरा प्रोसेस आता है कि जब भी ये हाई और लो ब्रेक होगा तब हमें एक नया हाई मिलेगा जो कि पाँच मिनट का हाई होगा, और लो ब्रेक होगा तो पाँच मिनट का लो मिलेगा, ठीक है। अब हम सेलिंग सेटअप की बात कर रहे हैं कि मान लीजिए मार्केट एट 11 की वीडियो में मैं बोलता हूँ कि आज हम सेलिंग साइड पे काम करेंगे, तो सेलिंग साइड पे काम करने के सिर्फ दो ही मेरे लेवल्स हैं जिन पे मैं फोकस रखता हूँ, यानी दो ही तरीके के सेटअप्स हैं जिन पे मैं सेलिंग करता हूँ, ठीक है। एक होता है जिसमें मैं नॉर्मली डे लो का टारगेट को के लिए ट्रेड करता हूँ, और एक है जिसमें मैं जैकपॉट सेटअप के लिए काम करता हूँ, ठीक है। जैसे कि सिंपल सी चीज़ यह है, जैसे कि आपको दिख रहा है यहाँ पे कि हम क्या करते हैं, जो डे लो का टारगेट होता है उसमें क्या होता है, सिंपल सी चीज़ कि मार्केट ने वन मिनट के हाई और लो को मार्क किया, जब इसने हाई को ब्रेक किया है, हाई को ब्रेक किया है तो यहाँ पे हम एक ट्रेड डालते हैं जिसमें हमारा डे लो का टारगेट होता है, ठीक है। डे लो का टारगेट होता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपका डे लो का टारगेट जैसे यहाँ पे इसने ब्रेक किया और इमीडिएटली आपका डे लो का टारगेट हिट हो गया, ठीक है। इस केस में कभी-कभार ये होता है कि मार्केट ऊपर मूवमेंट करता चला जाता है, तो स्टॉप लॉस क्या होता है, स्टॉप लॉस जो होगा वो होगा आपकी पाँच मिनट की जो ग्रीन कैंडल बनती जाएंगी उसके हाई के ऊपर आपका क्लोजिंग बेसिस का स्टॉप लॉस होता है। फॉर एग्जांपल मैं समझाता हूँ, यहाँ पे तो वो नहीं हुआ, पीछे चलते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे समझते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखो, पहले मैं आपको डे लो का बता रहा हूँ कि सेलिंग साइड पे डे लो का टारगेट कैसे मिलता है। ये एक्सपायरी का दिन था, ठीक है, ये एक्सपायरी का दिन है, ठीक है। यहाँ पे हम सबसे पहले हाई और लो मार्क करते हैं, ठीक है। ये हमारा हाई हो गया, ये हमारा लो हो गया। मार्केट ने क्या किया, इसको ब्रेक किया ऊपर। ब्रेक करने के बाद आपने क्या किया, आपने यहाँ पे शॉर्ट क्रिएट किया है, यानी सत्रह हज़ार छः सौ पचहत्तर पे शॉर्ट क्रिएट किया है। अब शॉर्ट करने क्रिएट करने के दो तरीके हैं। एक, या तो आप इसको पाँच मिनट के कैंडल पे कन्वर्ट होने दो, यानी पाँच मिनट की रेड कैंडल मिल जाए तब आप शॉर्ट कर दो। जैसे कि यहाँ पे आपकी पाँच मिनट की कैंडल मिल गई, यहाँ पे आप शॉर्ट कर दो, ठीक है। यहाँ पे आपका शॉर्ट हो गया। स्टॉप लॉस क्या है, स्टॉप लॉस है आपका इसके ऊपर की क्लोजिंग, इसके ऊपर की क्लोजिंग या इसके ऊपर की ट्रेडिंग अगर होने लगती है तो आपका स्टॉप लॉस है। जैसे कि इस केस में आपने यहाँ स्टॉप शॉर्ट किया है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे जब शॉर्ट किया था तो यहाँ पे आपकी सत्रह छः सौ की पुट दस रुपये पे मैंने बाय करी थी, ठीक है। दस रुपये पे बाय करी थी, डे लो का मेरा टारगेट था और स्टॉप लॉस है। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि सेलिंग सेटअप का ये फर्स्ट सेटअप है जिसमें हम क्या करते हैं, जब वन मिनट का हाई ब्रेक होता है, जब हमारा वन मिनट का हाई ब्रेक होता है तब हम क्या करते हैं, उसको सेलिंग की साइड पे हम एक ट्रेड डालते हैं और उसमें हमारा डे लो का टारगेट होता है, ठीक है। जैसे कि इस केस में आप देख रहे हो, यहाँ पे हमने वन मिनट का हाई और लो मार्क किया, आपको देखेगा यहाँ पे, ये देखो वन मिनट का हाई और लो हमने मार्क किया। हाई मार्क करने के बाद इसने हाई को ब्रेक किया। हाई पे हम क्या कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं। तो हाई पे हम जब सेल कर रहे हैं तो यहाँ पे दो तरीके हैं सेल करने के। या तो आप जहाँ पे एक रेड कैंडल मिल जाए वन मिनट में आप वहाँ पे भी सेल कर सकते हो, या फिर आप अपने टाइम फ्रेम को कन्वर्ट कर लो, ठीक है। टाइम फ्रेम को कन्वर्ट किया आपको, जहाँ पे आपको पाँच मिनट की रेड कैंडल मिल जाए वहाँ पे आप इसको सेल कर लो और डे लो का आपका टारगेट हो गया। जैसे इस केस में यहाँ पे आप देख रहे हो। और स्टॉप लॉस क्या होगा, जो कैंडल बनी है इसके ऊपर का पाँच मिनट की क्लोजिंग अगर आ जाती है तो फिर आप यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस ट्रिगर मान सकते हो और अपनी पोजीशन से एग्जिट कर सकते हो। इस केस में क्या हुआ, यहाँ पे देखो इसने ऊपर तो गया बट ट्रेड नहीं कर पाया, उसके बाद ये नीचे आ गया। तो इस दिन एक्सपायरी के दिन जो ऑप्शन था वो सत्रह हज़ार छः सौ की पुट दस रुपये पे मैंने बाई करी थी और उसको करीब थर्टी टू पे मैंने एग्जिट किया था और सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास की पुट मैंने चार रुपये पे बाई करी थी, चौदह रुपये पे मैंने उसको एग्जिट किया था। तो ये टारगेट आपका डे लो का यहाँ पे हिट हो गया, ठीक है। ये एक सेलिंग सेटअप है। सेम चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे आप देखो ये आपका हाई वन मिनट का हाई और लो है, यहाँ पे यहाँ पे आपका ब्रेक हुआ, यहाँ पे आपका ब्रेक हुआ और डे लो का आपका टारगेट था, डे लो टारगेट यहाँ पे हिट हो गया, ठीक है। सेम चीज़ आप थोड़ा पीछे जाओगे, यहाँ पे जाओगे तो यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगी। तो ज़्यादातर टाइम क्या है कि आपको वन मिनट के हाई के ऊपर शॉर्ट करना है और डे लो का टारगेट आपको लेके चलना है। एक सेलिंग सेटअप आपका ये है। दूसरा सेलिंग सेटअप है आपका जो कि है जैकपॉट ट्रेडिंग सेटअप, जिसमें हम क्या करते हैं, जब मार्केट पाँच मिनट के लो के नीचे ट्रेड करने लगता है तब हम उसको यूटिलाइज करते हैं। मीन्स इसमें क्या है कि जैसे वन मिनट के हाई और लो में ज़रूरी नहीं है कि आप निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों को देखो, ठीक है, लेकिन जैकपॉट सेटअप में आपको दोनों को देखना ज़रूरी है। दोनों को मीन्स आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों अपने पाँच मिनट के लो के नीचे ट्रेड करें, ठीक है ना। जैसे इस केस में आप देखोगे यहाँ पे आपका पाँच मिनट का लो बना, ठीक है, और इसने अब लो के नीचे ट्रेड नहीं किया है तो यहाँ पे आपका जैकपॉट सेटअप नहीं बनेगा, ठीक है ना। यहाँ पे आपका पाँच मिनट का लो ब्रेक हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपका पाँच मिनट का लो ब्रेक हो रहा है, उसके नीचे भी ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पे आपका जैकपॉट सेटअप बनेगा। यहाँ से आप देख सकते हो सत्रह हज़ार छः सौ पाँच से इसने जो लो बना दिया वो आपका सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास का हो गया, यानी पचास पॉइंट का मूवमेंट आपका यहाँ पे रह गया। दोनों इंडेक्स में ये चीज़ होनी चाहिए, ठीक है। तो जब भी आपको सेलिंग सेटअप के बारे में बात हो रही है तो आप एक चीज़ ध्यान में रखिए कि सेलिंग, अगर मैं बोल रहा हूँ कि मैं सेलिंग साइड काम करूँगा तो सेलिंग साइड काम का मतलब यही है कि या तो वन मिनट के का जो हाई है वो ब्रेक करे मार्केट तो मैं सेल करूँगा, यानी वन मिनट का हाई ब्रेक हुआ जैसे इस केस में यहाँ पे वन मिनट का हाई ब्रेक हुआ तो मैं सेलिंग सेटअप पे काम करूँगा, या फिर पाँच मिनट के लो के नीचे दोनों इंडेक्स ट्रेड करें तो मैं सेलिंग सेटअप पे काम करूँगा। इतना आपको क्लियरली समझ में आ गया। तो ये सेलिंग सेटअप है, इसमें आपको कोई कन्फ्यूज़न हो तो मेरे को कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो मैं दोबारा से इसको रिपीट करने की कोशिश करूँगा। और जो लाइव स्ट्रीम्स मैंने आपको बताई थी, शेयर कर रखी हैं, वहाँ पे जाइए, वहाँ पे भी सेम चीज़ मैंने यहाँ पे डिस्क्राइब करी हुई है, आप वहाँ से भी चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।